हाँ जी, हेलो एवरीवन। सो स्टूडेंट्स, मैं अभी बात कर रहा हूँ सीबीएसई के Class 10 के स्टूडेंट्स से, जिनका बोर्ड एग्जाम्स 2024 में, यानी कि ये फरवरी मार्च वाले सेशन में आने लग रहा है। बात मैं एक्चुअली स्टूडेंट से नहीं, केवल उनके पेरेंट्स से भी कर रहा हूँ, और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो स्टूडेंट्स है ये वीडियो अपने पेरेंट्स के साथ देख रहे हैं। एक क्वेश्चन जो मेरे सीबीएसई बैच के स्टूडेंट्स लोग पूछ रहे थे Class 10 के, दिस वीडियोस पर्पस इज कि वो प्रॉब्लम को आंसर कर दे। क्वेश्चन वाज सर कि अब हम लोगों को 11 के लिए ना स्ट्रीम ऑप्शंस दे दिया है और स्ट्रीम के अंदर सब्जेक्ट ऑप्शन दे दिया है, तो एज अ पेरेंट या एज अ स्टूडेंट आपके दो तरीके के क्वेश्चन निकल कर आते हैं। सर हम कौन सा सब्जेक्ट लें, पहला क्वेश्चन, या हम कौन सा स्ट्रीम सिलेक्ट करें, नंबर वन, और नंबर टू उस स्ट्रीम का स्कोप क्या है। एज अ टीचर ये बहुत ही अनफेयर होगा अगर मैं स्टूडेंट्स को बताने लगूं कि तुम मान लो पर्सन एक्स ये वाला स्ट्रीम चूज कर लो, पर्सन वाई तुम ये स्ट्रीम चूज कर लो। मैं सीधा स्टूडेंट का डिसीजन स्टूडेंट के बिहाफ में ले लिया, ऐसा मुझे लगता है ये अनफेयर रहेगा। इसीलिए मैं स्टूडेंट्स को और पेरेंट्स को सारे स्ट्रीम्स के बारे में, उस स्ट्रीम में आगे जाने वाली करियर पॉसिबिलिटीज के बारे में इस वीडियो में बता रहा हूं, जिससे स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सके, राइट। सो सबसे पहला ऑप्शन, और ये मेरे एक स्टूडेंट ने ही शेयर किया है जिसको अपने स्कूल से ये मिला है, CBSE Class 10, I repeat, ये ऑप्शंस या ये कॉम्बिनेशंस मिला है। तो सबसे पहले अगर हम लोग 10 के बारे में बात, 10 के बाद बात करें तो स्ट्रीम्स आप लोग तीन कैटेगरी में फॉल करते हो, आर्ट्स यानी कि ह्यूमैनिटीज, साइंस या फिर Commerce. इस तीन ही कैटेगरी में आप स्ट्रीम सिलेक्शन करोगे। More often than not friends, ये स्टूडेंट्स को लगभग क्लियर रहना चाहिए कि 10 के बियॉन्ड उनको साइंस या साइंस से रिलेटेड फील्ड में इंटरेस्ट है क्या। अगर नहीं है, इस फील्ड में एंटर करके कोई लॉजिक नहीं है। और साइंस के बारे में तो आप लोग को अब जजमेंट ले लेना चाहिए, क्योंकि Class 10 तक आप लोगों का तो साइंस कंपलसरी था। इसका मतलब you should be very much in a position, आप उस पोजीशन में रहने चाहिए कि आपको पता हो कि आपको साइंस में इंटरेस्ट है या नहीं है। सीधी बात है, ठीक है। अगर है और आपको इंजीनियरिंग या डॉक्टर या सिमिलर, अब इंजीनियरिंग के अंदर मैकेनिकल इंजीनियर हो गया, केमिकल इंजीनियरिंग हो गया, उसके बाद और भी जितने सब ब्रांचेज हैं वो सब कवर कर लिए, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग हो गया, सब वो सब कुछ अगर आपको परस्यू करना है तो science is the option for you to go ahead with.
सर ह्यूमैनिटीज, ह्यूमैनिटीज, ह्यूमैनिटीज के बारे में बताइए। साइंस के मैं इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के बारे में भी बात कर लूंगा, पहले ह्यूमैनिटीज के बारे में बताइए कि ह्यूमैनिटीज में आगे करियर ऑप्शन क्या है, साइंस में क्या है। साइंस में मैंने जैसे बोला जनरली दो लेवल पे आप बढ़ते हो जाके, इंजीनियरिंग या डॉक्टर। एक दो तो और अलग से फील्ड होता है, don't worry I will come back to that. जो लोग वीडियो देख रहे हैं वो लोग सोच रहे होंगे कि सर अभी आप इको ऑनर्स कैसे नहीं बोले, एक्चुरियल साइंस क्यों नहीं बोले, ये सब भी तो है, आप खाली इंजीनियरिंग या डॉक्टर ही क्यों बोले, आप एमबीए क्यों नहीं बोले। ठीक है, ये सब फील्ड्स एक्चुअली साइंस और Commerce दोनों ही कर सकता है, इसलिए इन फील्ड्स के बारे में मैं बाद में बात करूंगा। मोटा मोटा साइंस में आप दो जगह जा रहे हो, डॉक्टर या इंजीनियर, मोटा मोटा, ठीक है ना। बाकी ये इको ऑनर्स और ये सब पे मैं वापस आऊंगा, ठीक है। सर ह्यूमैनिटीज के बारे में बात कीजिए। फ्रेंड्स ह्यूमैनिटीज के अंदर जो आपका होता है बेसिकली आप आगे जाके इसमें करियर ऑप्शंस अलग-अलग तरीके से देख सकते हो। एक हो सकता है आपका career in political science, career in journalism, civil services सबसे हॉट टॉपिक आज का, आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, जिसको बेसिकली यूपीएससी के थ्रू किया जाता है, ह्यूमैनिटीज वाले स्टूडेंट्स उसको बहुत बढ़िया से प्रिपेयर कर सकते हैं। सर अब ह्यूमैनिटीज में रहने वाले सब्जेक्ट्स के बारे में बताइए। देखिए more often than not English आपका कंपलसरी रहेगा, तो इसके ऊपर मेरे यहाँ चर्चा करके कोई लॉजिक है नहीं। हिंदी, बंगाली या फिजिकल एजुकेशन, देखिए first of all physical education is a very easy subject. इसमें बॉडी मास इंडेक्स और इस तरीके के टॉपिक्स जो एक बॉडी से रिलेटेड है, इजी टॉपिक, वो आप पढ़ोगे, largely theoretical in nature, largely theoretical in nature. तो आपको जिस चीज के जो चीज पसंद है आप अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हो, हिंदी, बंगाली या फिजिकल एजुकेशन में, ठीक है ना। Right sir, physical education largely theory है बाय द वे, ठीक है। Moving on sir, history, applied maths और कमर्शियल आर्ट। सबसे पहले कमर्शियल आर्ट क्या होता है, कहीं कमर्शियल आर्ट को आप लोग Commerce ना समझ लेना। कमर्शियल आर्ट बेसिकली ड्राइंग और पेंटिंग जिनको पसंद है उनके लिए, पहले तो आप ये समझ लो, ड्राइंग, पेंटिंग, टाइपोग्राफी ये उनके लिए, ये Commerce या कमर्शियल स्टडीज से कोई लेना देना नहीं है इसका, पहले तो ये समझ लीजिए। हाँ, अब आते हैं दो brilliant subject, history and applied maths. इसमें एक सीधा सा आपको कंसर्न रहना चाहिए कि क्या आपको थ्योरी सब्जेक्ट चाहिए और पास्ट के बारे में जानना पसंद है। Again very interesting, theory plus story of the past is history. Applied maths completely practical, very easy. अब यहां पर मैं एक बात क्लियर कर दूं, कोई स्टूडेंट हो सकता है आप में से जो बोले नाइन टेन में Maths मेरे को बहुत पसंद है, go for applied maths. Sir nine ten में ना Maths में थोड़ा सा डर था, मैं तब भी सजेस्ट करूँगा कि नाइन टेन का Maths के अकॉर्डिंग इलेवन ट्वेल्व का Maths को, अप्लाइड Maths को जज मत करो, क्योंकि इलेवन ट्वेल्व का applied maths is way more useful in real life, way more interesting and way more easy. ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप, ऐसा क्या पार्शियलिटी है? नाइन टेन में आप लोग टॉपिक्स पढ़ते हो, sorry for the use of bad word, but majority topics बेतुका होता है। आप लोग पढ़ रहे होते हो ट्रायंगल्स, आप लोग पढ़ रहे होते हो, अ, you know circles, जिसका रियल लाइफ में कोई प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है नहीं। बट इलेवन ट्वेल्व में जब आप अप्लाइड Maths में एंटर करते हो, आप लोग ईएमआई कैलकुलेट करना कि एक मशीन मैं खरीद के लाया तो मेरे को क्या ईएमआई पे करना है, time value of money, financial maths, आप उस चीज को प्रिपेयर कर रहे होते हो। तो it's really very interesting and sir easy होता है क्या, ये बता दीजिए। Answer is yes. तो अगर आपको थ्योरी चाहिए तो गो फॉर हिस्ट्री, प्रैक्टिकल चाहिए तो गो फॉर अप्लाइड Maths. और अगर आपको ड्राइंग, पेंटिंग और ये सब के लिए स्ट्रॉन्ग पैशन है, उन लोग को ही मैं सजेस्ट करूँगा कमर्शियल आर्ट्स में जाने का, वरना कमर्शियल आर्ट्स तो सोचिए भी मत, निकल जाइए वहाँ से। वेरी गुड। नेक्स्ट आता है ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस। सर ज्योग्राफी का, अच्छा एक चीज मैं और आप लोगों को बता देता हूँ, मैं जिन सब्जेक्ट्स के बारे में भी अपना ओपिनियन दे रहा हूँ ना, ऐसा है कि क्या तो मैं जब स्टूडेंट था तब मैं वो सब्जेक्ट को पढ़ा, या जब मैं टीचर बन गया उसके बाद भी मैं उन सब्जेक्ट्स को पर्सनली बैठ के पढ़ा। मैं पढ़ाता हूं या नहीं, क्योंकि मेरे को बाकी सब्जेक्ट्स जानने का इंटरेस्ट है, तो I have लगभग try to cover cover all the books जो मेरे स्ट्रीम से रिलेटेड नहीं है, इसीलिए I feel I am the best person to advise regarding this, ठीक है ना। ज्योग्राफी और पॉल साइंस, देखिए अगर आप ज्योग्राफी वाले जोन में जाते हो तो इट इज दैट एरिया जो कि ऑब्वियसली नाम से आप लोगों को क्लियर है, जहाँ आप लोग कंट्री का क्लाइमेटिक कंडीशंस, एग्रीकल्चर कंडीशंस, इन सब एरियाज को, ट्रांसपोर्टेशन, इरिगेशन, इन सब एरियाज को एनालाइज करोगे। वहीं पर आप जब पॉल साइंस में जाओगे ना, पॉल साइंस में फ्रेंड्स जनरली पॉलिटिकल रिलेशंस के बारे में आप पढ़ते हो। सर एग्जांपल दीजिए, आजकल बहुत फेमस चल रहा है यूनाइटेड नेशंस, राइट, जिसमें लगातार कोई ना कोई पार्टी रशिया, यूक्रेन जा रहा है, आर्ग्यू कर रहा है बिटवीन मेनी कंट्रीज। आप ये पॉलिटिकल रिलेशंस, इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में आपको पॉल साइंस में जानने का मौका मिलेगा। Very interesting. मैं जब पढ़ा था, क्योंकि ये एज अ स्टूडेंट मेरे ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस दोनों ही नहीं थे, क्योंकि मैं ह्यूमैनिटी स्ट्रीम से नहीं था, मैंने दोनों को पढ़ा है। पर्सनली अगर आप मेरा फीडबैक लो तो मुझे इनमें पॉल साइंस ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा था, बिकॉज इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में, कोल्ड वॉर के बारे में, नॉन अलाइंड मूवमेंट के बारे में उसमें जानने मिला। बट किसी को अगर ज्योग्राफी, माउंटेन्स, ये सब के बारे में इंटरेस्ट है, definitely you should go ahead with this area, geography. दोनों लार्जली थ्योरेटिकल है, दोनों लार्जली थ्योरेटिकल है, हंड्रेड परसेंट ही थ्योरेटिकल है। Moving on, economics, informative practices, psychology, library and information science. इसमें बताइए सर आप। फ्रेंड्स, Economics, अगर आप मेरे से पूछो।
हो सकता है सबका इंटरेस्ट एरियाज अलग हो। अब कोई को साइकोलॉजी के फील्ड में आगे बढ़ना है, सोचो मत आगे, go for psychology. Information practices is again something practical, computer से रिलेटेड है। Library and information science again mix of theory and practical. Economics theory plus practical in the sense sums भी है इसके अंदर, और वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट। और कल को ह्यूमैनिटीज के बाद आप डिसाइड करते हो ना, चाहे सीए करना है, चाहे यूपीएससी करना है, एटसेट्रा एटसेट्रा जो भी करना है, Economics सब में है, यूपीएससी में है। अगर आपको आर्ट्स में ही और आगे बढ़ना है, आपको कल को सीए सीएस ये सब में शिफ्ट होना है, उसमें भी Economics चाहिए, तो it is very advantageous for you अगर आप Economics ले लें। बाकी तीनों सब्जेक्ट, अगर साइकोलॉजी में आगे बढ़ना है तो साइकोलॉजी में आगे बढ़िए, इसमें अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट आपको पढ़ाया जाएगा। सोशोलॉजी और legal studies, sociology largely society कैसे फॉर्म हुआ, कैसे हम लोग कम्युनिटी में रहना स्टार्ट किए, अलग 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 स्कूल्स ऑफ थॉट इसमें आपको पढ़ने मिलेगा। लीगल स्टडीज को सिंपल भाषा में मैं प्रेफर करता हूं बोलना, लॉ पढ़ोगे आप इसमें, कानून, कानून की पढ़ाई बेसिकली। सर समझ में आया? तो फ्रेंड्स ये मेरे को समझ में आ गया कि ये ह्यूमैनिटीज, ये मैंने आपको बता दिया। अब आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जिसको ह्यूमैनिटीज में तो जाना है बट आइडियल कॉम्बिनेशन नहीं मालूम, मार्क्स भी अच्छा चाहिए और प्रेशर कम रिड्यूस करना है। इंग्लिश है, अपने लैंग्वेज के अकॉर्डिंग ये चूज कर लीजिए, इसमें मैं कुछ नहीं बोलूंगा। History, applied maths, commercial art में अगर आपको चाहिए कि आपको Maths आते रहे, जिससे इलेवन ट्वेल्व में आपके लिए, इलेवन ट्वेल्व के बाद आपके लिए बाकी जगह का दरवाजा खुला रहे, गो फॉर अप्लाइड Maths. क्योंकि एक बार आप ट्वेल्व के बाद कोई ऐसा कोर्स सिलेक्ट कर रहे हो जिसमें Maths आया तो फिर आपको बहुत दिक्कत होने वाला है, तब you go for applied maths. और आप सोच ही रखे हो कि नहीं वैसा कुछ में नहीं जाना है, आपको जर्नलिज्म या यूपीएससी टाइप में जाना है, तो फिर आप लोग हिस्ट्री या कमर्शियल आर्ट तो खैर ड्राइंग और पेंटिंग वालों के लिए, तो ये तो मेरे लिए यहाँ पे स्टैंड ही नहीं करता, क्योंकि जिसका ड्राइंग पेंटिंग है वो लोग इसको सिलेक्ट कर ही लेंगे। ज्योग्राफी, पॉल साइंस मैंने बता दिया आपको, पॉल साइंस ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर दोनों में आप आ, कोई ओपिनियन नहीं बना पा रहे हो, I would say pol science ले लो, ज्यादा इंटरेस्टिंग है। ये मेरा पर्सनल बायस और कुछ नहीं। इन चारों में अगर कोई ओपिनियन नहीं बना पा रहे हो, टेक Economics. अगर ओपिनियन बना लिया है, मान लीजिए साइकोलॉजी में इंटरेस्ट है, लाइब्रेरी साइंस जानना है, go ahead with that. Sociology और लीगल स्टडीज अगेन दोनों थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है। सर ज्यादा इंटरेस्टिंग कौन सा है? दोनों इक्वली इंटरेस्टिंग है, ये बोलना गलत होगा कि एक कम इंटरेस्टिंग है, ठीक है। अगर आपको लॉ के फील्ड में प्लानिंग है तो लीगल स्टडीज लेकर जाइए, नहीं है तो सोशोलॉजी लेकर आगे बढ़ जाइए। Commerce, commerce, commerce.
फ्रेंड्स, Commerce में पहले तो आगे स्कोप क्या है? आप आगे sir C A, C S, C M A, C F A, और जो मैं साइंस में भी बोला था इको ऑनर्स और एक्चुरीज, एमबीए, वो सबका ऑप्शन खुला रहेगा। ये साइंस में भी कॉमन है। कौन से courses? Eco honours, MBA, actuaries, ये साइंस में भी है, Commerce में भी है, तो इसलिए मैं ना इनके बारे में नहीं बोल रहा। हार्डकोर Commerce में घुस के C A, C S, C M A ये सब में आप एंटर करते हो, राइट। इंग्लिश आपका कंपलसरी है ही, Hindi, Bengali, physical education. CBSE के स्टैंडर्ड पे जो मैं समझाऊं, जितना मैं समझ पाया हूं स्टूडेंट से बातचीत करके, मेजोरिटी स्टूडेंट्स ने मेरे को ये बताया है कि फिजिकल एजुकेशन ज्यादा इजी रहता है compare to the language subjects. ऐसा मेरे को स्टूडेंट्स ने बताया, इसमें मेरा कोई पर्सनल ओपिनियन नहीं है। इजी है फिजिकल एजुकेशन जेन्युइनली, ठीक है। अगर आप Commerce स्टूडेंट हो तो सर अकाउंटेंसी तो कंपलसरी है, brilliant subject, interesting subject, practical 90% practical, 10% शायद थ्योरी होता है। अगेन अप्लाइड Maths, एंटरप्रेन्योरशिप, देखिए कमर्शियल आर्ट को मैं काट रहा हूं, अगर आपका ड्राइंग पेंटिंग है तो आप उसमें जाइए, वरना कमर्शियल आर्ट आपके लिए है ही नहीं, बात खत्म हो गया, ठीक है। अप्लाइड Maths और एंटरप्रेन्योरशिप, क्योंकि मैं स्टूडेंट्स को 10 साल से ज्यादा हो गया Commerce फील्ड में गाइड करते हुए, इसमें मेरा एक स्ट्रांग ओपिनियन है, आप अग्री करो चाहे डिसअग्री करो, बहुत स्ट्रांगली मैं बोलूंगा, don't take entrepreneurship, take applied maths. As a Commerce students आपको फ्यूचर में जाके एंट्रेंस एग्जाम्स देने हैं, आपको बीकॉम, बीबीए ये सब करना है, Maths उसमें रहेगा ही रहेगा। एंटरप्रेन्योरशिप आपके लिए जीरो वैल्यू ऐड कर रहा है, जीरो, थ्योरी सब्जेक्ट है। इसमें मेरा बहुत स्ट्रांग ओपिनियन है, वरना मैं इस वीडियो में कोई भी स्ट्रांग ओपिनियन देने से बचूंगा। I will not give you any strong opinion, but strongly यहां पर तो मैं बोलूंगा कि यार तुम अगर Commerce ले रहे हो और तुम अप्लाइड Maths और एंटरप्रेन्योरशिप में कंफ्यूज हो, मत सोचो, तुम्हारे फ्यूचर के लिए, तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट अप्लाइड Maths लेना है। 9-10 में Maths टफ लग रहा था, उस बेसिस पर अप्लाइड Maths को जज मत करो, बहुत ही इजी सब्जेक्ट है। मेहनत 100% दोनों में है। करना क्या चाहिए तुमको फ्यूचर को ध्यान रखते हुए, बिना सोचे समझे अप्लाइड Maths। अगर तुम एंटरप्रेन्योरशिप नहीं लिए तो फ्यूचर में तुम्हारा कोई करियर ऑप्शन नहीं छूटेगा। तुमको जो करियर ऑप्शन पसंद है तुम ले सकते हो। तुम अगर अप्लाइड Maths नहीं लिए, हाँ तुम्हारा करियर ऑप्शन छूट जाएगा, तुमको Maths में आगे दिक्कत होगा, ये तय है, मान के चलो। नेक्स्ट, अगर Economics, इंफॉर्मेटिव प्रैक्टिसेस और लाइब्रेरी साइंस में बोलो तो एज अ Commerce स्टूडेंट मैंने पर्सनली कम देखा है स्टूडेंट्स को लाइब्रेरी या इंफॉर्मेशन साइंस में जाते हुए। ये मेरा ओपिनियन है, मैं ये नहीं बोल रहा कि मत जाइए। इंफॉर्मेटिव प्रैक्टिसेस अगेन कंप्यूटर है। आप अगर सोच रहे हो कि आप कोई हार्डकोर कोडिंग, सॉफ्टवेयर बनाने वाला कोडिंग यहां सीख लेने वाले हो, ऐसा नहीं है। और ये बात मैं Commerce स्टूडेंट से कर रहा हूं। आपके लिए बेस्ट सब्जेक्ट है Economics, सेम आंसर जो Maths के लिए मैंने दिया था, क्योंकि आपका जो फ्यूचर में आपका जो आगे कोर्सेज है ना, उसमें Economics का नॉलेज लगेगा, वो तुम तब भी गेन कर सकता है। बट अगर 11-12 में तुम पढ़ लिया तो तुम्हारे पास एक एक्स्ट्रा एडवांटेज है। बस मैं यही कह रहा हूं।
बिजनेस स्टडीज और लीगल स्टडीज। जो तुम एंटरप्रेन्योरशिप छोड़ा था ना, लगभग सेम चीज बिजनेस स्टडीज है। अब यहां से बिजनेस स्टडीज को पिक कर लो, लीगल स्टडीज को छोड़ दो। सर हमको तो लॉयर बनना है। अरे तो सर अगर आपको लॉयर बनना है ना, तो ट्वेल्थ के बाद आपको क्लैट एग्जाम का अलग से प्रिपरेशन करना पड़ेगा। लीगल स्टडीज का लॉ आपका हेल्प नहीं करने वाला उसमें। क्लैट का आपको अलग से प्रिपरेशन लगेगा ही ट्वेल्थ के बाद या ट्वेल्थ के साथ, what ever it is. तो लीगल स्टडीज कोई आपका एडवांटेज जोड़ नहीं देगा या घटा नहीं देगा। वैसा दस परसेंट पंद्रह परसेंट अगर आप काउंट करो तो कर सकता है, but otherwise I would strongly recommend business studies, क्योंकि आप Commerce बैकग्राउंड से हो। सही है सर। अब फ्रेंड्स आता है साइंस। साइंस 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 में सर तीन कॉम्बिनेशन निकल कर आता है, physics, chemistry, bio with economics. क्योंकि देखिए इंग्लिश कंपलसरी है, हिंदी बंगाली फिजिकल एजुकेशन के बारे में मैंने ऑलरेडी चॉइस बता दिया है, तो I don't want to repeat that, ठीक है ना। Maths साइंस स्टूडेंट को करना ही पड़ेगा। सर एक क्वेश्चन आया बीच में, पूछ ले क्या, पूछ लो। सर यहां Maths लिखा हुआ है और ऊपर में ह्यूमैनिटीज में और इसमें Commerce में अप्लाइड Maths लिखा हुआ था, दोनों अलग होता है क्या? हाँ, क्लास इलेवन ट्वेल्व में Maths और अप्लाइड Maths अलग होता है। क्या फर्क है सर? इजियर कौन है? सिंपल आंसर अप्लाइड Maths। और बताओ सर फिर डिफरेंस क्या हुआ? एक्चुअली Maths के स्टूडेंट्स को कुछ टॉपिक्स करना पड़ता है, थ्री डी ज्योमेट्री, वेक्टर्स, जो अप्लाइड Maths को नहीं करना पड़ता, ट्रिगोनोमेट्री जो Maths को करना पड़ेगा, अप्लाइड Maths को नहीं करना पड़ेगा। क्या बात कर रहे हैं? अप्लाइड Maths के स्टूडेंट्स पूछेंगे सर इलेवन ट्वेल्व में ट्रिगो नहीं है ना? नहीं है, ट्रिगो बोल के कुछ नहीं है अप्लाइड Maths में इलेवन ट्वेल्व में। बट अगर आप साइंस के स्टूडेंट हो तो सोचो मत, आपको Maths ही लेना पड़ेगा, क्योंकि वो इनडायरेक्टली आपको फिजिक्स में हेल्प करेगा, वो आपको इनडायरेक्टली फिजिक्स में हेल्प करेगा, इसलिए। अच्छा सर बायो ले या Economics ले? Very important and very good question. सीधा सा बात है यार, आपका आपके पास already science student Maths physics और केमिस्ट्री का कॉम्बिनेशन है। अब आप देख लो, आपको डॉक्टर या उस से रिलेटेड फील्ड में जाना है तो बायो तो आपको कंपलसरीली लेना चाहिए, बट अगर नहीं तो अपने ऊपर प्रेशर मत ऐड करो, सीधा Economics ले लो। सर ज्यादा इजी कौन सा है? आप छोड़ दीजिए सर, खाली मार्क्स के हिसाब से बताइए, हमको डॉक्टर नहीं बनना। और बताइए बायो और Economics में क्या ले? सीधा आंसर है Economics ले लो, सीधा Economics ले लो। क्यों सर? इसलिए Economics ले लो क्योंकि बहुत पचास से ज्यादा परसेंट का डिफरेंस है, पचास से ज्यादा परसेंट का डिफरेंस है दोनों सब्जेक्ट में। Economics is way more easy, हफ्ता में दो दिन आप पढ़ोगे इनफ है Economics, बायो में नहीं चलेगा वो। और बताओ, ठीक है।
साइंस टू, अगेन ये ये फिजिक्स केमिस्ट्री तो हो ही गया। Computer science very good sir, ये कंप्यूटर साइंस उनको लेना चाहिए जिनको सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या उससे रिलेटेड में आगे बढ़ना है, सिंपली कंप्यूटर के फील्ड में आगे बढ़ना है। A very good scope, a very brilliant scope. याद रखिए अगर आप साइंस लेते हो ना, आपको बीटेक और एमटेक एग्जाम, आपको जेईई जैसा एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करना है, जैसे you can apply for good colleges, और वो इलेवन ट्वेल्व के साथ करना पड़ेगा, ये मत भूलना। एक साल का ड्रॉप अलाउ होता है आफ्टर क्लास ट्वेल्व, उससे ज्यादा का ड्रॉप नहीं मिलेगा सर, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा सर। मतलब तब तो एडेड प्रेशर है, हाँ है, अगर आप साइंस में घुसे हो तो वो एडेड प्रेशर लो, फ्यूचर में ये वर्थ इट भी होता है। और फिर फाइनली आपका साइंस थ्री, जहां अगेन ये ऑप्शन दे दिया, फिर से बायो Economics और साइकोलॉजी और इसमें ऑप्शन दे दिया। ये चीज मैं ऑलरेडी रिपीट कर चुका हूं, तो इसके ऊपर कोई तुक नहीं बनता है बात करने का। एक बात याद रखिएगा, आज के डेट पर जो ग्रोइंग प्रोफेशन है वो eco honours, actuarial science and this one MBA है। ये दोनों, मतलब ये तीनों चीजें जनरली दो कैटेगरी के स्टूडेंट्स करते हैं और अच्छे से कर पाते हैं। Number one commerce, number two science students. ये तीनों आज के डेट पर राइजिंग प्रोफेशन है। अब आप देखो, अगर आपको इलेवन ट्वेल्व को अच्छा मार्क्स लाना है और फिर इन तीनों में घुसना है, तो मैं तो स्ट्रेट अवे सजेस्ट करूंगा कि Commerce के लिए जाइए। बट आपको ये तीनों में भी घुसना है या क्या पता आपको इंजीनियरिंग करना, आप इसमें कंफ्यूज्ड है, तब आई विल एडवाइस यू कि आप साइंस में जाइए। अगर आपको यूपीएससी या ऐसा कोई सिविल सर्विस एग्जाम देना है तो बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा अगर आप ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड में जाइए। फ्रेंड्स, ये मैंने ट्राई किया इस वीडियो के अंदर अलग-अलग स्कोप सेलेक्ट करने का, स्कोप बताने का आपको, ठीक है कि नहीं है। At the end of the day बात यही है कि any field has immense scope, जिसमें आप एक्सेल करोगे, बढ़िया करोगे, उसमें इमेंस स्कोप है। बस ये है कि ऐसा कॉम्बिनेशन मत सिलेक्ट कर लीजिएगा कि इलेवन ट्वेल्व में पढ़ाई आपके लिए मजाक की जगह सरदर्द बन जाए। इसके लिए मैंने आप लोगों को पूरा का पूरा सब्जेक्ट का डिस्क्रिप्शन दे दिया है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आई होप आप लोग अब अकॉर्डिंगली डिस्कशन करके अपने पेरेंट्स के साथ एक एडिक्वेट डिसीजन ले सके। Thank you very much, good bye everyone.